पंखे cooler आपके घर के अंदर लगे हुए हैं और उसकी speed को कंट्रोल करने के लिए आप सोचते हैं कि उसके अंदर मैं एक regulator ला के लगा देता हूं जिसकी वजह से उसकी speed मैं बढ़ा सकता हूं या कम कर सकता हूं। आप अगर ऐसा सोच रहे हैं तो सोचने से पहले ये video आप देख लीजिए ध्यान से, ताकि आपको regulator जो खरीदने जा रहे हैं वो regulator आपके मन मुताबिक चले, ना कि अपने मर्जी से आपको हवा दे। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे घर के अंदर आपने देखा होगा कि आपके पंखे का regulator हो या आपके cooler का regulator है, वो आपको आप जैसा चाहते हैं वैसी हवा नहीं देता है। यानी कि आप चाहते हैं कि मैं इसकी speed तो थोड़ा सा अगर और कम हो जाता तो ज़्यादा बढ़िया रहता, या थोड़ा सा और बढ़ जाता तो ज़्यादा बढ़िया रहता। तो ये प्रॉब्लम आती है तब जब आपके अपने हिसाब से आप regulator नहीं खरीदते हैं, जैसा कि आप चाहते हैं वैसा regulator आप खरीद करके नहीं लाएं या वैसा regulator आपने लगवाया नहीं है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको regulator खरीदना है और कौन सा आपके लिए सूटेबल रहेगा। तो दोस्तों, मैं हूं रामू प्रसाद और आप हैं हमारे चैनल SE solution पर। video आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, video को लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें, और चाहते हैं कि दोस्तों को भी इससे मदद मिले तो उनको शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, जब भी आप जाते हैं मार्केट में regulator खरीदने के लिए किसी पंखे का या cooler का, तो आप वहां पर जाकर के सीधे एक ही बात कह देते हैं, सर हमें पंखे को कम ज़्यादा करने वाला वो regulator दे दीजिए। तो दुकानदार अपनी मर्जी से कोई भी उठा करके आपको दे देता है जो उसके पास होता है, क्योंकि आपने कोई डिमांड नहीं करी अपनी तरफ से कि आपको कौन सा चाहिए। आपको यहाँ पे डिमांड करना पड़ेगा कि आपको चाहिए कौन सा, क्या आप चाहते हैं, क्या आप अपने पंखे को थ्री स्पीड का बनाना चाहते हैं, क्या आप अपने cooler को फोर स्पीड का बनाना चाहते हैं, क्या अपने cooler को आप दस स्पीड का बनाना चाहते हैं या आठ का बनाना चाहते हैं, या पंखे को दस का या सात का बनाना चाहते हैं, कितने स्पीड का आपको अपने cooler पंखे को बनाना चाहते हैं। आपने इस तरह की कोई डिमांड नहीं करी, इसलिए उसके हाथ में जो आया वो उसने आपको उठा करके दे दिया। घर ला करके आपने उसको लगाया और लगाने के बाद आपको पता चला यार जैसा मैं चाहता था वैसा तो इसमें नहीं हुआ, ये तो जब बढ़ाता हूँ इसकी speed तो कई बार तो फुल ही हो जाता है, मैं चाहता हूँ इसकी आधी हो जाए तो आधी नहीं हो करके बिल्कुल ही कम हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? ये आप ही की गलती की वजह से होता है, क्योंकि आपने कोई वहां पर डिमांड नहीं रखी। ठीक है, अगर आप वहां पे कोई डिमांड रखते कि भाई मुझे कैसा चाहिए, तो आज की जो ये video आप देख रहे हैं इसको देखने के बाद आप जो चाहेंगे वैसा ही आपको मिलेगा। तो चलिए बताता हूं मैं आपको। देखिए, जब आप दुकान पे regulator लेने जाते हैं वहां पे regulator दो तरह के आते हैं, एक होता है volume वाला और एक होता है step वाला। step वाले में भी कई प्रकार के step वाले होते हैं। कोई step वाला जो regulator होता है वो चार पॉइंट का होता है, यानी कि चार खटके, यानी रोटरी की तरह काम करता है वो, कि मतलब चार खट खट कर देगा, यानी कि एक पे तो फुल पे चलेगा और दो आपको उसमें speed दे दी जाएगी। ठीक है, और एक होता है volume वाला। ठीक है, volume वाला है कि आप उसको आराम से जितना मर्जी उतना चाहें, जैसे कि अपने पहले रेडियो आती थी या पहले कोई डैग आया करता था, डैग के अंदर आप देखते थे जितना आपको आवाज़ चाहिए उतना आप उसको आवाज़ को बढ़ा सकते थे, जितना आप सुन सकते हैं उसको। ठीक है, तो यानी कि वो उसका काम होता है regulator का कि आपको वोल्टेज कम या ज़्यादा करके दे देना, इतना ही उसका काम होता है। अगर अब वोल्टेज कम आएगा तो volume की यानी आवाज़ भी कम आएगी, और वोल्टेज आगे कम आएगा यानी कि 240 वोल्ट से अगर आपका पंखा चलता है या cooler चलता है, उसमें आपको दो सौ बीस, बीस वोल्ट हो गया या दो सौ डेढ़ सौ वोल्ट हो गया तो आपका वो मतलब speed उसकी कम हो जाएगी, उसकी हवा आपकी कम हो जाएगी। पंखे या cooler के जो regulator होते हैं वो आठ speed के यानी आठ step के और सात step के भी आते हैं, तो आप चाहें तो वो भी ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको चाहिए कि भाई जितनी speed मैं बढ़ाना चाहता हूं, चाहे मैं एक speed बढ़ाना चाहूं तो एक speed बढ़े, दो speed बढ़ाना चाहूं तो दो speed बढ़े, यानी कि जितने चक्कर आप घुमाना चाहते हैं उसको उतने चक्कर घूमे, तो आप उसके लिए आपको volume वाला regulator वहां दुकान पर जाकर के लेना पड़ेगा। आपको डिमांड करना पड़ेगा इस चीज़ का कि सर मुझे volume वाला regulator चाहिए, मुझे step वाला regulator आप मत दीजिए, ठीक है। step वाले regulator की क्या पहचान होती है, उसके ऊपर नंबर लिखे हुए होते हैं, एक दो तीन चार, जितने मतलब speed में बना सकते हैं आप अपने पंखे cooler को, तार उसके अंदर दो ही रहेंगे, लेकिन वो आपको volume का बनाया दिया जाता है, उसके अंदर खटके लगा दिए जाते हैं, अंदर के खट खट करेंगे आपको उस पॉइंट पर आकर के वो रुक जाएगा। और जो आपका volume वाला होता है यानी कि जो स्मूथ चलेगा, वो जो आपका volume वाला होगा वो आपका बिल्कुल स्मूथ चलेगा, वो खट खट नहीं करेगा। उसको आप जितने भी, भी जितने जितना भी वोल्टेज आप उससे चाहते हैं उतना आप उसको घुमा करके अपने कर सकते हैं। उसमें आपको वोल्टेज तो नज़र नहीं आएगा, लेकिन आपके पंखे की speed से आपको पता चल जाएगा जितना आपको चाहिए उतने चक्कर ही आपका पंखा आपको घूम के देगा हवा, और उतना ही तेज़ आपका cooler भी चलेगा जितना आप चाहेंगे। तो जब भी आप regulator खरीदने जाते हैं तो आप step वाला न लेकर के, अगर आप अपनी मर्जी की हवा चाहते हैं तो volume वाला लीजिए, और आप चाहते हैं कि step वाला आप ले रहे हैं और सोचेंगे कि नहीं मुझे तो जैसे सभी काम करते हैं regulator वैसे ही काम करेगा, तो ऐसे ऐसा नहीं होगा। दोस्तों जब भी सामान खरीदने जाते हैं थोड़ा सा जानकारी रख लीजिए। दोस्तों मिलते हैं आपसे आने वाली सभी video के अंदर, तब तक के लिए हमारे चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो video को लाइक भी कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों आने वाली सभी video के अंदर, तब तक के लिए नमस्कार।